मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ एक एक और टेस्टी और हेल्दी रेसिपी। ये है Khatti Meethi Bhaji की रेसिपी। तो ये Khatti Meethi Bhaji इस तरह से दिखती है। तो आप इस तरह भाजी ले लीजिए और सिर्फ उसके पत्ते पत्ते तोड़कर अलग कर लीजिए और इसको अच्छे से गहरे पानी में धोकर साफ़ कर लीजिए, जो मैंने करके रखे हुए। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी Khatti Meethi Bhaji बनाना। उसके लिए ले लिया है मैंने ये कढ़ाई और इसको गैस पर रख के मैं गैस ऑन कर देती हूँ। कढ़ाई गर्म हो गई, अब मैं इसमें डाल लेती हूँ तेल। तेल को गर्म करके अब मैं इसमें डाल लूँगी प्याज। तो ये दो medium size की प्याज को लेके मैंने स्लाइस की थी, इसको भी मैं गोल्डन कर लेती हूँ। ये देखिए मेरी प्याज भी गोल्डन हो गई है। अब मैं इसमें डालने जा रही हूँ एक चम्मच Red Chilli flakes। इसमें इस तरह ही रेड आप चिली फ्लेक्स ही डालिए, पिसी हुई मिर्च मत डालिए, ये बहुत अच्छी लगती है। और अब टेस्ट के अकॉर्डिंग मैं डाल लेती हूँ नमक। मिक्स कर लेती हूँ सबको, इस तरह हल्के हाथ से सबको मिक्स कर लेती हूँ। अच्छे से मिक्स करने के बाद अब मैं इसमें डाल लेती हूँ Imli. Imli को ये मैंने भिगो कर रख लिया था पहले से ही, और अब मैं इसमें डाल लेती हूँ भीगी हुई Imli. तो ये थोड़ी सी Imli भी डाल दी मैंने, और सबको अच्छे से मिक्स करने के बाद थोड़ा सा और भून लूँगी मैं हल्का सा, ये देखिए, ताकि Imli की खटास सब पूरी प्याज में हो जाए। और अब इसके बाद मैं डाल लेती हूँ इसके अंदर भाजी। ये भाजी थोड़ी थोड़ी डाल के मिक्स कर लूँगी मैं। अच्छे से मिक्स करने के बाद मैं बाकी की भाजी भी डाल दूँगी। देखिए ये बड़ी टेस्टी डिश होती है और बहुत ही हेल्दी भी होती है, तो आप ज़रूर इसको ट्राई कीजिए। अब मैं पूरी भाजी डाल देती हूँ और अच्छे से इसको मिक्स करके और भून लेती हूँ। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, पा, पास में लगे बेल आइकन को भी क्लिक कर दीजिए, ताकि मेरी कोई सी भी रेसिपी की नोटिफिकेशन आपसे मिस ना हो। ये एकदम फ्री है, तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बनाइएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपकी भाजी कैसी बनी और आपको मेरी कौन सी रेसिपी पसंद आ रही है वो भी ज़रूर बताइएगा।
इससे हमारी हौसला अफजाई होती है। तो चलिए मेरी भाजी बनके तैयार ही है, फटाफट बन जाती है, बहुत कम टाइम में बन जाती है और बहुत ही टेस्टी लगती है। तो आप भी इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अपनी फैमिली को खिलाइएगा और मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। तो देखिए मेरी ये भाजी बन के पूरी तरह से तैयार है। तो एंजॉय कीजिएगा। होती है मुलाकात अगली रेसिपी में ऐसी ही कोई सी नई रेसिपी और चटपटी रेसिपी के साथ।
ऐसे ही चटपटी डिशेस का मज़ा लेने के लिए हमारे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए एंड बेल आइकन को हिट करना ना भूलें।